Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस चैप्टर की शॉर्ट समरी जानने जा रहे हैं उस चैप्टर का नाम है चेरापूँजी से आया हूँ। शिलंग मेघालय की राजधानी खूबसूरत राजधानी है। वहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य की तुलना उत्तर भारत में किसी भी शहर के साथ नहीं हो सकती। स्वच्छ, सुंदर पर्वतीय नगर, चारों तरफ हरियाली छाई हुई, ऐसा शायद ही देखने को मिले। लेखक जीप से 53 किलोमीटर यानी तिरपन किलोमीटर दूर चेरापूँजी की ओर बढ़ रहे थे। साथ में राज्य के अधिकारी श्री संगमा और उनके दो दोस्त भी थे। उन्होंने जो जानकारी दी उसके मुताबिक मेघालय में जल विद्युत का उत्पादन माला की बिक्री से ज़्यादा होता है और अतिरिक्त बिजली अन्य राज्यों को देते हैं। मेघालय तीन पर्वतीय अंचलों में बटा हुआ है, खासी पर्वत, गारो पर्वत और जयंतिया पर्वत। हर एक अंचल का अपना महत्व है, अलग संस्कृति है। वहाँ मातृसत्तात्मक पारिवारिक व्यवस्था है। भूमि, धन, संपत्ति सब माँ से बेटी को मिलती है। ज़्यादातर पूर्वोत्तर राज्यों में स्त्रियों का वर्चस्व देखने को मिलता है, भले ही वहाँ मातृसत्तात्मक परिवार व्यवस्था न हो। मणिपुर की राजधानी इम्फाल में माइती बाजार देखने को मिलता है। माइती बाजार यानी माँ का बाजार। दिन भर सामान की बिक्री यहाँ की महिलाएं करती है। यहाँ वर्ग भेद नहीं है। अमीर गरीब घरों की स्त्रियाँ इस बाजार में मिल जाएंगी। इस बाजार में दुकानों पर बैठी है महिलाएं, फिर चाहे दुकान फल सब्जियां की हो या फिर चाय की। आगे बढ़ते हुए लेखक संगमा के साथ चले जाते हैं। वहाँ एक जगह पर जीप रुकवा दी। सामने नौहरंग थियांग प्रताप, जो मासमाई प्रताप के नाम से लोकप्रिय है, उन्हें वहाँ पे दिखाई दिया। ऊंचे पहाड़ से सैकड़ों कूट नीचे पानी लगातार बिना किसी रुकावट के गिर रहा है। वहाँ से बांग्लादेश ठीक सामने से नजर आ रहा है। अचानक हल्की हल्की वर्षा शुरू होती है। पल भर में मौसम बदलता है। समुद्र की सतह से 1300 मीटर ऊपर चेरापूँजी है। विश्व में सबसे अधिक वर्षों वाला स्थान माना जाता है। वहाँ कलकल करते जलप्रपात भी है। मोर पानी से घिरे बांग्लादेश का भूभाग नजर आता है। खासी, जयंतिया और गारो इन पहाड़ियों के लोगों की विशेषताएं कुछ इस प्रकार है। खासियों को सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। गारो समूह बोडो जाति का अंग है।
नोंगक्रेम प्रमुख मृत्यु है। जयंतिया पहाड़ियों के उत्सव का नाम बेहडेन खलाम है। मासमाई काव की गुफाएँ है। वहाँ इतनी अंधेरी है कि मशाल या टॉर्च जलाए बिना उसमें प्रवेश नहीं कर सकते। लेखक के साथ संगमा और उनके दोस्तों ने मशालें जला ली और गुफाओं के अंदर आगे बढ़ गए।